जीवज में हम कई लोगों से मिलते हैं आप भी ऐसे कई लोगों से मिले हुंगे जिनोंने स्वयम को असफल मान लिया निराश हो चुके जिनोंने इस विकार कर लिया है कि इस जीवज में उनसे कोई कार्य हो ही नहीं पाए वो कुछ कर ही नहीं सकते किसी कार्य के वो योग्य ही नहीं किंतु ऐसा नहीं इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं है जो योग्य नहीं कोई ऐसा अक्षर नहीं है जो किसी मंत्र का भागना कोई ऐसी जड़ी बूटी नहीं है जो अउशधीना कोई ऐसा विश नहीं है जो समय आने पर हम्रित न बन जाएं और इसी प्रकार कोई व्यक्ति अयोग्य नहीं होता उसे अयोग्य बनाती है उसकी सूच इसलिए स्वयम को जानो जान जाओगे कि आप क्या हो अपने अंतरमन को जगाएं आप देखेंगे कि जिस संसार की नीव ही बनी है आशा से उस संसार में निराशा हताशा और हार जैसा कोई भाव अस्तित्व ही नहीं रखता राधे राधे हम सब को कभी न कभी तो क्रोध आता ही है और आएगा भी मनुष्य है इन्ही भावों से हम जुड़े हैं किन्तु ये क्रोध क्यों आता है कभी सोचा है आप ये क्रोध तब आता है जब हमारे मन के अनुसार कुछ ना जैसे कभी कोई हमारी बात ना मां या कभी हमें पराजयत रात हो जाएं किन्तु इन सारी परिस्थितियों में आधार एक ही है कि कहीं न कहीं किसी न किसी स्थान पर हम दुरबल हैं क्रोध जन्म लेता है हमारी दुरबलता से और फिर वो हमारी सबसे बड़ी दुरबलता बन जाता है यदि क्रोध को वश्मेना रखा जाए तो ब्रहम जन्म लेता है यदि ब्रहम को वश्मेना रखा जाए तो विवेक व्यागरता को वश्मेना किया जाए तो व्यक्ति का पर्खी नश्ट हो जाते हैं सोचने समझने की शक्ति शून में हो जाती है और पोर उस व्यक्ति का पतन हो जाते है इसलिए अपने क्रोट पर वश रखें और अपने मंग को शांत होने के लिए राद्वे राद अक्सर आपके बड़े बुड़ों ने आपसे कहा होगा कि यह संसार दुख का मूल है और ईश्वर भक्ति उस दोश से दूर जाने का मार गया कि तु सोचिये यदि यह संसार दुख का सागर होता तो क्या नियती आपको यहां पर जन्मली ने देती है क्या इश्वर यहां पर अफदार लेते हैं जब समस्याओं पर हमारा वश नहीं चलता हम आरोप लगाते हैं इस संसार पर यहां के लोगों को सोचते हैं कि काश में यहां पर आया ही नहीं एक किसान बंजर धर्ती पर जाता है और अपने परिश्रम से उसे लह लहाते खेत में परिवर्तित करता है एक दर्जी जिसके पास एक सामान्य सा वस्त्र आता है अपने परिश्रम से उसे एक सुन्दर वेश में परिवर्तित कर देता है आप भी परिश्रम कीजिए यह महत्वपूर्ण नहीं है कि आप किस संसार में आए यह महत्वपूर्ण नहीं है कि आप यहां कैसे आए यदि कुछ महत्वपूर्ण है तो वो यह है कि जब आप तो यह सोच कर जीए कि जो किसी के लिए नर्ख है उसे किसी का स्वर्ग बना के निकलोगे तो आपका जीवन और आपका संसार दोनों धन्य हो जाएंगे राधे राधे राध्य किस से जुड़े अब कोई कहेगा माता पित कोई कहेगा मित्र कोई कहेगा पत्री तो कोई कहेगा संता नहीं यदि इस संसार में हम किसी से जुड़े हैं तो वो है समय समय ही अमारा भूत है समय ही अमारा वर्तमान है और समय ही अमारा भविश्य है और हम क्या करते हैं सबसे अधिक जुड़े समय को सबसे बहुमूल्य संपत्ति को हम नश्ट कर देते हैं कोई भविश्य के उचये सप्ण को बुंता है कि इतनिक सोचे बीता कल आपके सोच विचार करने से बदलने नहीं बाल दो करहें ऐसे हैं और भविश्य के विश्य में सोच विचार बनाएं आपका भूतकाल और आपका भविश्य अपने आप उत्तम हो जाए जादेर मनुष्य का सुभाव है कमाना संग्रहकन फिर चाहे वो धन हो नातें संबंध हो या हो प्रसन्यता प्रंतु क्या आपने कभी सोचा है नियती नहीं ये संग्रहकरनी की प्रकृति मनुष्य में क्यों डाने एक बीद से पौधा पनवता है उसके भोजन से फल संग्रहित होता है क्यों इसलिए ताकि व्रिक्षय उसे स्वयम खा सकें नहीं बलकि इसलिए ताकि वो भुके जीवों में बाट से अब आप पूछेंगे कि इसमें व्रिक्ष का क्या लाब लाब है क्योंकि जो बाटता है वो मिटता नहीं जो पली अजीव खाते हैं वो उसकी बीजो को वातावरन में बिखेर देते जिससे जनम लेते हैं नए व्रिक्ष्व उसकी जाती उसका गुंट उसकी मिठास अमर हो जाती इसलिए स्मरण रखेगा अमीर होने के निये एक एक शंड संग्र करना पड़ता है ये तू अमर बनने के निये एक एक कण बाटना पड़ता है राधेर ग्रंथों में लिखा गया है कि यदि मनुष्य मौन रहना सीख लें उसके अधिकांच समस्याई स्वयम ही समाप्त हो जाती है और सत्य में मौन में बड़ी शक्ती होती है बड़ा बल होता है किन्तु वो बल किस काम का जो समय आने पर आपके काम ही ना है क्या सदा मौन रहना उचेत है नहीं इतिहास साक्षी है संसार में अधिक विबदाएं इसलिए आई क्योंकि समय पढ़ने पर मनुष्य उसका विरोध नहीं कर पाई मौन रहे यदि मौन रहना शस्त्र है तो उसका सही समय पर उपयोग करना भी आवश्यक है यदि आकारण मौन रहोगे तो बुरे तत्व उससे सहमती समझ लेते हैं फिर धीरे धीरे वो आपका स्वभाव बन जाता है आपका अभ्यास हो जाता है और पिर आपका व्यक्तित्व एक साधारण से पाशान के भाती बन जाता है अपनी वानी का अवश्यक्ता पढ़ने पर सदुपयोग कीजिए वानी को कब वश में रखना है और कब मौन नहीं रहना है इससे भी अधिक महतो पूर्ण है ये समझना कि उससे कब तोड़ना है राद है राद किसी भी वस्तू को बान सकनी के लिए किसी बंधन का किसी रसी का होना अवश्यक्त परंतु इस रसी को बान सकनी की शक्ती कौन देता है वो धागे जिन से चुटकर ये रसी बनी अब बताईए प्रेम को किस रसी से स्वयम तक बांधें गया प्रेम बनता है विश्वास और विश्वास की दोरी के धागे सत्य के धागों से बुने जाते हैं अब प्रश्णी ये उठता है कि सत्य क्या है वो जो हमने देखा वो जो हमने सोचा नहीं हमारा सत्य वो है जिस पर हमने विश्वास कर लिया और विश्वास वो जिसे हमने सत्य समझ लिया वास्तविक्ता में सत्य और विश्वास दोनों एक ही सिक्य के दो छोर हैं जहां सत्य ने वहाँ विश्वास की नीव ने और जहां विश्वास ने वहाँ सत्य अपना धरातल खो देता है तो यदि किसी का सत्य जानना है तो विश्वास कीजिए प्रेम का धरातल बन जाएगा और मन प्रसन्न होकर बोलेगा राधे राधे